ऐसी कौन सी चीज़ है जो 4000 मील लंबी और छह से ज़्यादा देशों में फैली हुई है? जी हाँ, ये लाइन बनाकर डांस करते लोगों की लंबी कतार नहीं है, बल्कि इस धरती पर मौजूद सबसे जानी मानी मशहूर नदी अमेज़न है। पानी के इस अजूबे को दुनिया की सबसे लंबी नदी माना जाता है, जिसके बाद नील नदी का नंबर आता है। हालाँकि इन दोनों नदियों का साइज़ एक जैसा है, पर दोनों नदियों में बड़ा फ़र्क है। उन पुलों की मौजूदगी सिर्फ़ काहिरा में ही नील नदी को पार करने के लिए नौ पुल बने हैं, जबकि यांगजी और डेन्यूब जैसी छोटी नदियों पर तो सौ से ज़्यादा पुल बने हुए हैं। लेकिन अमेज़न नदी पर कितने पुल हैं? नील बटा सन्नाटा, यानी एक भी नहीं। आखिर क्यों? किस चीज़ का डर सता रहा है? लावा के चलते उबलता हुआ पानी, सुनामी जैसी लहरें या शायद नदी की अंधेरी गहराई में विचरण करने वाला कोई बड़ा सा सांप। तो अपने वेडा पहन लीजिए, क्योंकि हम आपको बताने वाले हैं अमेज़न नदी पर एक भी पुल आखिर क्यों नहीं बना। अमेज़न नदी के बारे में जो आप पहली चीज़ नोटिस करेंगे वो है उसका बेहद ज़बरदस्त साइज़, लगभग 4345 मील लंबी यात्रा करने वाली ये नदी, इसकी लंबाई सच में कमाल की है। इतनी लंबी है कि अलास्का और न्यू ऑरलियंस के बीच की दूरी कम पड़ जाए। इतनी बड़ी नदी होने के नाते इसमें कोई आशा नहीं है कि अमेज़न अटलांटिक महासागर में बहुत सारा पानी छोड़ती है और मेरा मतलब है बहुत ज़्यादा। ये नदी प्रति सेकंड लगभग चवालीस हज़ार गैलन मीठे पानी को समुद्र में गिराती है, यानी 24 घंटों में ये नदी अटलांटिक महासागर में लगभग 3.8 बिलियन गैलन पानी इकट्ठा छोड़ देती है, जो पाँच हज़ार सात सौ उनसठ ओलंपिक स्विमिंग पूल्स को समुद्र में रोजाना खाली करने के बराबर है। अमेज़न का ये पानी समुद्र में दाखिल होने वाले कुल मीठे पानी का लगभग बीस प्रतिशत होता है। माना कि अमेज़न नदी काफ़ी लंबी है, जिसमें बहने वाली पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा है, पर इसका मतलब ये तो नहीं कि आप उस पर पुल नहीं बना सकते, खासकर इसके कम चौड़ाई वाले हिस्सों पर। सूखे मौसम के दौरान ये नदी असंभव रूप से चौड़ी नहीं, बल्कि महज दो से छह मील चौड़ी रह जाती है। सुनने में भली नदी की ये न्यूनतम चौड़ाई ज़्यादा लग रही होगी, लेकिन ये सैन फ्रांसिस्को के गोल्डन गेट ब्रिज की 1.7 मील की लंबाई को देखते हुए अमेज़न नदी पर पुल बनाना बहुत ही मुश्किल ज़रूर साबित हो सकता है, पर नामुमकिन नहीं। लेकिन बस बारिश का मौसम शुरू होने तक, दिसंबर के मध्य से लेकर मई के मध्य तक अमेज़न के ऊपर आसमान मानो फट सा जाता है। इतनी बारिश होती है कि पानी का स्तर लगभग 50 फीट तक बढ़ जाता है, जो किसी पांच मंजिला इमारत की ऊंचाई के बराबर। लेकिन जरा रुक जाइए, क्योंकि अभी तो आपने कुछ भी नहीं देखा। इन महीनों में न सिर्फ नदी की गहराई बढ़ती है, बल्कि उसके फैलाव में भी उफान आ जाता है। कहीं कहीं तो चौबीस से तीस मील तक चौड़ा हो जाता है। यानी अगर बारिश के मौसम में अमेज़न नदी के सबसे चौड़े पॉइंट पर कोई पुल बनाना हो तो वो गोल्डन गेट ब्रिज के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा लंबा होगा, सत्रह गुना ज़्यादा लंबा। कोई आवाज़ आ रही है क्या? <laughs> असल में निराशा में रो रहे दुनिया भर के इंजीनियर्स की आवाज़ है भाई। लेकिन बारिश के इस मौसम का अंजाम सिर्फ नदियों की चौड़ाई बढ़ने तक ही सीमित नहीं होता। मातुपा कही जाने वाली पानी की एक घास के बड़े बड़े गुच्छे नदी की सतह पर इकट्ठा हो जाते हैं। बारिश का मौसम शुरू होने पर घास के गुच्छे नदी की तली में डूबकर मर जाते हैं और सूखे मौसम तक वहीं पड़े रहते हैं। जब सूखा मौसम शुरू होता है, तली में पड़े घास के गुच्छे फिर से ऊपर आ जाते हैं। सतह पर तैरते घास के इन मोटे गुच्छों पर धूल, मिट्टी और सड़ते हुए जैविक तत्व जमा होकर दूसरे पेड़ों को उगने पनपने के लिए जगह मुहैया कराते हैं। घास के गुच्छों का डूबकर नदी के तल तक जाने और सूखे मौसम में फिर से ऊपर आने की प्रक्रिया मौसम दर मौसम यूं ही रिपीट होती रहती है। और कुछ समय बाद माटुपा के इन गुच्छों की ऊंचाई 40 फीट और साइज 10 एकड़ तक पहुंच सकता है। अंदाजे के लिए बता दें, फुटबॉल का कोई आम मैदान साइज में करीब एक एकड़ का ही होता है। माना कि घास के भारी भरकम गुच्छे अमेज़न नदी पर रहने वाले कई तरह के जानवरों को आराम देने के लिए ठिकाना मुहैया करा सकते हैं, लेकिन अगर आप नदी पर पुल बनाना चाहते हैं तो नदी पर बहते घास के बड़े बड़े टापू देखना कतई नहीं चाहेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि अमेज़न नदी पर पुल बनाने के सपने देखने वाले इंजीनियर्स की परेशानियों के लिए अकेले बारिश का मौसम जिम्मेदार है। साल में दो बार यानी उत्तरायण और दक्षिणायन के दौरान सूरज और चाँद द्वारा पृथ्वी पर डाला जाने वाला गुरुत्वाकर्षण बल आम दिनों में ज़्यादा होता है, जिसके चलते तटीय इलाकों में ज्वार भाटे की ऊंचाई भी होती है आम दिनों से ज़्यादा। इसके चलते अटलांटिक महासागर में उठने वाली भारी भरकम लहरें अमेज़न नदी में घुस जाती हैं और इतनी ताकतवर होती हैं कि नदी के बहाव की पूरी की पूरी दिशा को उल्टा कर देती हैं। टाइडल बोर या पोरा रोका कही जाने वाली ये प्रक्रिया अमेज़न में तबाही मचा के रख देती है। ताकतवर लहरें नदी में 800 किलोमीटर तक अंदर जा सकती हैं और 24 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार तक पहुँच सकती हैं। उसी के साथ चार फीट की ऊंचाई जोड़ दो, फिर ये लहरें तबाही मचाने वाली किसी मशीन से कम नहीं हो जाती। आपने भागकर काफ़ी अच्छा किया है भाई साहब, क्योंकि लहर अपने रास्ते में आने वाली किसी भी चीज़ को तबाह कर देगी। बताने की ज़रूरत नहीं कि इन लहरों में से एक से खतरनाक चीज़ें बहती हुई आती हैं, जिसमें उखड़े हुए पेड़ और विशालकाय माटोपा से लेकर पिराना और मगरमच्छ जैसे खतरनाक शिकारी भी होते हैं। यानी आप किसी पूरा रोका के रास्ते में कभी नहीं आना चाहेंगे। आपका तो नहीं पता, लेकिन अगर कोई पुल पार करते हुए मैं अपनी तरफ बह के आता हुआ कोई पेड़, टापू या मगरमच्छ देख लूँ तो मेरी पैंट गीली हो जाएगी। जाहिर है घास के तैरते हुए टापू और नदी की ज़बरदस्त चौड़ाई के चलते इस नदी पर पुल बनाने का काम किसी कड़ी चुनौती से कम नहीं है, पर फिर भी वो तो असंभव नहीं हो सकता। उल्टी दिशा में बहती पोरा रोका से बचने के लिए पुल को उन लहरों की पहुँच से दूर नदी में काफ़ी अंदर तक बनाया जा सकता है। घास के तैरते हुए टापू दिक्कतें पैदा कर सकते हैं, पर वो नदी के सिर्फ कुछ ही इलाकों में पाए जाते हैं। और रही बात नदी की बहुत चौड़ा होने की, तो पुल बनाने लायक नदी का कोई ना कोई पतला हिस्सा तो मिल ही जाएगा। लेकिन एक चीज़ और है जो अमेज़न नदी पर पुल बनाने के काम में आने वाली दिक्कतों को और बढ़ा देती है। ये नदी बेहद घने वर्षावनों से होकर बहती है, जिसकी वजह से इसके आसपास के इलाकों में सड़कों की मौजूदगी लगभग ना के बराबर है। बिना सड़क के पुल बनाने में इस्तेमाल की जाने वाली मशीनों और साजो सामान को ले जाना असंभव होता है। उदाहरण के लिए अमेज़न डेल्टा के उत्तरी तट पर स्थित मकाबा शहर को ले लीजिए, जहां पर पाँच लाख से ज़्यादा लोगों की आबादी रहती है। फिर भी इस शहर को बाकी के ब्राजील से जोड़ने के लिए एक सड़क भी मौजूद नहीं है। इसी तरह माकबा से थोड़ी दूर पश्चिम में सांटारेम नाम का शहर है और इन दोनों शहरों तक सिर्फ एरोप्लेन या बोट से ही पहुंचा जा सकता है। लेकिन ऐसा क्यों? क्योंकि अमेज़न नदी की 4345 मील की लंबाई का ज़्यादातर हिस्सा ऐसे बियाबान इलाकों से होकर गुजरता है जहां जरा भी आबादी नहीं होती। सो उन इलाकों में किसी को सड़क की जरूरत नहीं पड़ती और अगर सड़क बनाई भी जाती है तो जरूरी नहीं कि प्लान हमेशा कामयाब हो जाए। Road number B R three one nine का उद्घाटन सन उन्नीस सौ तिहत्तर में किया गया। 540 मील लंबाई वाली ये विशालकाय सड़क दक्षिणी ब्राजील में स्थित पोर्तो वेलो से लेकर अमेज़न जंगलों के बीचों बीच स्थित मनाउस शहर तक जाती है। लेकिन आप तो जानते हैं यहाँ कोई भी चीज़ आसान नहीं होती। मई से लेकर दिसंबर के बीच में हर महीने करीब 20 इंच पानी भर देने वाली बारिश के मौसम के चलते इस सड़क का 250 मील लंबा बीच वाला हिस्सा आजकल किसी दलदल में तब्दील हो चुका है। आपकी कार के टायर कितनी बड़े क्यों ना हो, ऐसी खस्ताहाल सड़क पर 250 मील की दूरी तय कर पाना मुमकिन नहीं होगा। वैसे साल 2015 में शुरू होने वाली एक जीर्णोद्धार परियोजना के चलते सड़क पर चलना थोड़ा सा बेहतर हो गया। वहीं जुलाई 2020 में ब्राजील के भूतपूर्व राष्ट्रपति जायर बोलसोनारो ने एक कदम आगे जाते हुए वादा किया कि बी आर थ्री वन नाइन के इस दलदल वाले हिस्से को पूरी तरह से फिर से बनाया जाएगा। सुनने में बड़ी अच्छी लगती है बात, पर उसे पूरा करने का खर्च बहुत भारी भरकम होता है। इस सड़क की हालत को देखते हुए अंदाजा लगाया जा सकता है कि मरम्मत का कुल खर्चा करीब छब्बीस दशमलव पाँच करोड़ डॉलर आएगा। लेकिन जैसा कि ज़्यादातर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट के साथ होता है, काम पूरी तरह खत्म होते होते ये आंकड़ा कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। मरम्मत का इतना खर्च सुनकर आपकी आंखें फटी की फटी रह गई होंगी, पर अभी तो हमने इसमें सिर्फ सड़क का ही खर्चा जोड़ा है। हमारे मेन टॉपिक यानी अमेज़न पर बसने वाले उस पुल की लंबाई की तो अभी कोई बात ही नहीं हुई। दो हज़ार दस में ब्राजील ने अमेज़न की सबसे बड़ी सहायक नदी रियो नीग्रो पर एक पुल बनाया। इंजीनियरिंग का एक चमत्कार माना जाने वाला दो दशमलव दो मील लंबाई वाला ये पुल मनाउस और इंडोबा शहरों को आपस में जोड़कर नदी पर पड़ने वाले नावों के बोझ को काफी हद तक कम कर देता है। बेहद शानदार से दिखने वाले इस पुल को बनाने में कुल सत्तावन करोड़ डॉलर का खर्च आया था। अगर माना जाए कि अमेज़न पर बनाए जाने वाले पुल का खर्च भी कुछ ऐसा ही होगा तो बी आर थ्री वन नाइन की मरम्मत और नदी पुल बनाने का टोटल खर्च तिरासी दशमलव पाँच करोड़ डॉलर तक पहुंच जाएगा। जाहिर है अगर कोई प्रोजेक्ट इतना महंगा साबित होने वाला तो उससे अच्छी खासी डिमांड भी मौजूद होनी चाहिए। पहले बता चुके हैं कि अमेज़न नदी के ज़्यादातर इलाकों में इंसानों की जरा भी आबादी नहीं है, सो इतने महंगे प्रोजेक्ट पर पैसा खर्च करने का तुक ही नहीं बनता। इन इलाकों में जो थोड़े बहुत लोग रहते हैं उन्हें सड़कों की जरूरत नहीं महसूस होती, वे नाव में बैठकर यहाँ से वहाँ जाने के आदी हो चुके हैं। वो कहते हैं ना कि जब तक किसी चीज़ में कोई गड़बड़ी ना हो उसे ज़बरदस्ती नहीं छेड़ना चाहिए। लेकिन रियो नीग्रो सिर्फ अपने इस बेहतरीन पुल के लिए नहीं जानी जाती। एनकाउंटर्स डस एगुआस यानी पानियों का संगम वो जगह है जहां रियो नीग्रो और अमेज़न नदियों का आपस में मिलान होता है। पर एक हिसाब से देखा जाए तो नदियां आपस में मिलती नहीं, बल्कि दोनों के पानियों का रंग साफ अलग देखा जा सकता है, जो दूर अंतरिक्ष से भी नजर आता है। जाहिर है ये अमेज़न की गहराइयों में छिपे बैठे किसी शरारती राक्षस का ही कारनामा होगा, है ना? ऐसा कुछ भी नहीं है। और पानी के इन अलग रंगों के लिए उनका तापमान का बहाव, स्पीड और उन मटमैलेपन जैसी चीज़ें जिम्मेदार होती हैं। ये सच में बड़े खतरनाक राक्षसों के नाम ले लिए मैंने, है ना? नदियों के संगम देखने में भले ही अजीब सा लगता हो, पर इससे पुलों में कोई खतरा नहीं होता। लेकिन ये थीरीज की माने तो अमेज़न में कुछ बहुत ही खतरनाक विचरण करता है, जिसके चलते इस नदी पर आज तक एक भी पुल नहीं बनाया जा सका। कहानी जानने के लिए हमें आज से छह करोड़ साल पहले यानी पेलियोसीन युग में चलना होगा। इस युग में अमेज़न नदी पर स्थित आज के कोलंबियाई नामक देश के इलाके में एक बहुत ही घातक प्राणी पाया जाता था, जिसके बारे में सुनने से पहले सांपों से डरने वालों को अपना दिल थाम लेना चाहिए। टाइटनोबोआ के नाम से जाना जाने वाला ये प्रागैतिहासिक शिकारी लंबाई में करीब पचास फुट और ढाई हजार पाउंड के भारी भरकम वजन वाला हुआ करता था। अंदाजे के लिए बता दें, आज के जमाने का सबसे विशालकाय सांप माना जाने वाला ग्रीन एनाकोंडा भी वजन के मामले में टाइटनोबोआ के मुकाबले एक बटा पांच ही होते हैं। इससे पहले कि डर के मारे आपके शरीर से कुछ निकल जाए, आपको बता दें ये दैत्याकार सांप आज से करीब पाँच दशमलव आठ करोड़ साल पहले पृथ्वी से विलुप्त हो गया। यानी अब अमेज़न की गहराइयों में छिपे बैठे किसी भी भारी भरकम सांप के बारे में सोचकर डरने की जरूरत नहीं है, है ना? बिल्कुल नहीं, क्योंकि टाइटोनिकोबोवा उसके विलुप्त होने के बाद भी कई लोग उस इलाके में बहुत ही भारी भरकम आकार वाले सांपों को देखने का दावा कर चुके हैं। मैं सांपों से इतना डरता हूं कि अपने सपने में भी ये नदी पार करने के बारे में सोचूं भी ना। ऐसी भारी भरकम सांप देखने के बाद पहला पर्सी फासेट नाम के एक ब्रिटिश खोजकर्ता ने दावा किया कि जिन्होंने बीसवीं सदी की शुरुआत में जंगल में अच्छा खासा समय बिताया था। पर्सी ने अपनी उस यात्रा के अनुभवों को एक डायरी में दर्ज किया, जिसकी कुछ लाइनें यूं थीं।
तट पर पहुंचकर हम उस दैत्याकार सांप की तरफ बड़ी सावधानी से बढ़ने लगे। जहां तक हमारा अंदाजा कहता है, सांप की करीब 45 फीट लंबाई पानी के बाहर थी और 17 फुट पानी के अंदर, यानी उस सांप की कुल लंबाई करीब बासठ फुट थी। लेकिन फॉसेट की कहानी को ज्यादातर लोगों ने मनगढ़ंत बताकर झुटला दिया, क्योंकि वो कुछ बेहद ही अजीबोगरीब दावे कर रहे थे, जिसमें दो नाक वाला कुत्ता और अपनी जहर से पीड़ित का शरीर एकदम काला कर देने वाले खाने की प्लेट जितनी बड़ी मकड़ियों के किस्से शामिल हैं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि फॉसेट ने अमेज़न से जुड़ी कहानियां कुछ ज़्यादा ही पढ़ रखी थी, लेकिन आगे चलकर पता चला असल में वो खोजी जिस मकड़ी के बारे में बात कर रहा था उसे गोलियत बॉडी ईटर कहा जाता है। क्या नाम है भाई, ये दुनिया की सबसे बड़ी मकड़ी होती है जो साइज में किसी कुत्ते के बच्चे के बराबर पहुंच सकती है। उतनी क्यूट नहीं होती जहां तक दो नाक वाले उस कुत्ते की बात की जाए तो काफी समय तक उसका कोई विवरण नहीं मिला। फिर जॉन ब्लैशफोर्ड स्नेल नाम के एक दूसरे महान खोजकर्ता ने दो नाक वाला एक ऐसा ही कुत्ता देखा। पता चला कि ये बोलीविया के अंदरूनी इलाकों में पाए जाने वाले दो नाक वाले कुत्तों की एक प्रजाति है जिसे इंडियन टाइगर हाउंड कहा जाता है। यानी अगर भारी भरकम मकड़ी और दो दो नाक वाले कुत्तों की बात सच है तो शायद पर्सी ने वाकई में कोई बहुत ही बड़ा सांप भी देखा हो। आपको सुनकर भले ताज्जुब हो, पर अमेज़न के घने जंगलों में ऐसे भारी भरकम सांप देखने का दावा करने के मामले में पर्सी अकेले नहीं है। माना जाता है कि याकुमामा या पानी में रहने वाली देवी माँ 200 फीट लंबा एक सांप जो कि अमेज़न नदी की गहराइयों में विचरण करता है। अमेज़न के घने जंगलों में रहने वाले प्राचीन कबीलों में कहावत है कि यह सांप अपने 100 फीट के घेरे में आने वाली किसी भी चीज़ को निगल जाता है। जाहिर है अगर किसी स्कूल बस जितने बड़े सांप द्वारा खा जाने का जरा भी खतरा होगा तो मैं अमेज़न नदी पर बनने वाले उस पुल को किसी भी कीमत पर पार नहीं करूंगा। लेकिन याकू मामा का कहर सिर्फ इंसानों को निगलने तक सीमित नहीं रहता। शनाया तिम्पिश्का अमेज़न की एक महत्वपूर्ण सहायक नदी है जो कि पेरू देश में पाई जाती है। देखने में बहुत ही सुंदर और शांत सी लगने वाली ये नदी मालूम पड़ता है मानो सीधे नरक से उबलते हुए कुंड से निकल के बाहर आ रही है। शनाया तिम्पिश्का अपने खौलते हुए पानी के लिए जानी जाती है। इसका तापमान 113 से लेकर 212 डिग्री फ़ारेनहाइट तक हो सकता है। स्थानीय तांत्रिकों का मानना है कि यह नदी याकू मामा की फुफकार के चलते उत्पन्न हुई थी। क्या ऐसा ही कोई चीज़ होती है जिससे ये सांप ना कर पाता हो? सुनने में भले ही सांप वाला किस्सा इंटरेस्टिंग लगता हो, पर हकीकत यह है कि शायद ये नदी गहरी दरारों वाले पत्थरों से ऊपर होकर बहती है। नदी का पानी इन दरारों में समाकर स्थित नीचे लार्वा की गर्मी से तपकर पत्थरों से कांटेक्ट में आने के बाद गर्म हो जाता है। गर्म होने पर पानी का दबाव बढ़ जाता है और वो स्प्रिंग या चश्मों के जरिए वापस सतह पर पहुंचकर शनाया तिम्पिस्का के पानी को गर्म कर देता है। खोलती हुई इस नदी की उत्पत्ति कैसे भी हुई हो, पर इतना तय है कि इस पर बनाए जाने वाले किसी भी पुल पर कुछ ज़्यादा ही सेफ्टी फीचर लगाने पड़ेंगे, क्योंकि जिंदा उबल जाना एक बेहद दर्दनाक मौत साबित होगी मेरे भाई। टाइटनोबा और याकू मामा जैसे दैत्याकार सांपों के पास उनका जाहिर है आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि ऐसी घातक नदी पर पुल बनाने की जरूरत ही आखिर क्या है। लेकिन हकीकत यह है कि बेहद डरावनी से लगने वाली ये कहानी असल में सिर्फ गलत नाप जोख और प्राचीन लोक कथा एवं किंवदंतियों का नतीजा है, ना कि कोई हकीकत। पर इसका मतलब ये नहीं कि अमेज़न नदी पर आपको किसी भी तरह का खतरा नहीं मिलने वाला। इसमें कोई दो राय नहीं है कि टाइटनोबा और याकू मामा की बातें महज कहानियां हैं, लेकिन अमेज़न की गहराइयों में सचमुच कोई बहुत ही खतरनाक प्राणी रहते हैं। उदाहरण के लिए ग्रीन एनाकोंडा नामक सांप को ले लीजिए। माना कि ये सांप टाइटनोबा जितने बड़े नहीं होते, पर फिर भी वे तीस फीट से ज्यादा लंबे हो सकते हैं। शुक्र है कि सांप जहरीले नहीं होते, पर उसका यह मतलब नहीं है कि वे आपके लिए खतरा नहीं बन सकते। ये घातक शिकारी अपने शिकार को मजबूत जबड़ों में पकड़ लेते हैं, उसके बाद अपने मांसल शरीर की कुंडलियां बनाकर शिकार का दम घोंटकर उसको मार डालते हैं। मगरमच्छों जैसे बड़े शिकार के लिए ग्रीन एनाकोंडा अपने जबड़ों को अलग कर सकता है। शुक्र है कि आज तक इस बात के कोई प्रमाण नहीं मिलेंगे ये सांप इंसानों को भी मारकर अपना शिकार बनाते हैं। माना कि अमेज़न नदी में पाया जाने वाला हर जानवर आपको कुंडलियों में जकड़ आपका दम नहीं घोंट सकता, पर फिर भी वे आपके लिए कुछ कम खतरनाक नहीं होते। अमेज़न नदी में फ्रेश वाटर स्टिंगरे की सुंदर से देखने वाली कई प्रजातियां पाई जाती हैं, लेकिन खबरदार रहें क्योंकि क्यूट सा दिखने वाला ये प्राणी बेहद घातक साबित हो सकता है। वैसे स्टिंगरे इंसानों पर जल्दी हमला नहीं करते, लेकिन वे पास आने वाली किसी भी चीज को अपनी पूंछ से मारने के लिए जानी जाती हैं। जब कोई स्टिंगरे अपने शिकार पर पूंछ चलाती है तो उसकी पूंछ का कांटा शिकार के मांस में धंस जाता है। माना कि स्टिंगरे की पूंछ लगने से बेहद भीषण दर्द होता है, लेकिन ये मीठे पानी की कुछ स्टिंगरेज के जहर के मुकाबले कुछ भी नहीं होता मेरे भाई। शुरुआत में चोट वाली जगह पर सूजन और लालपन की शिकायत आती है, जिसके बाद चोट के आसपास के टिश्यूज बनने लगते हैं। इतना ही नहीं, स्टिंगरे का कांटा लगने से उल्टी, हद से ज्यादा पसीना, सांस लेने में दिक्कत, मांसपेशियों में ऐंठन और दौरे जैसी शिकायतें भी हो सकती हैं। साल 2020 में किए गए एक शोध में सामने आया कि किसी स्टिंगरे की पूंछ का कांटा लगने वाले 27% लोगों को घटना के कई महीनों के बाद हाथ पैर सुन्न पड़ने, चक्कर आने और यहाँ तक कि चोट लगने वाले हिस्से को सर्जरी काटकर अलग करने जैसी दिक्कतें भी झेलनी पड़ी थी। अकेले कोलंबिया में ही हर साल करीब 2000 से ज्यादा लोग इन स्टिंगरे के चलते चोटिल हो जाते हैं। जहरीले स्टिंगरे दम घोट देने वाले विशालकाय एनाकोंडा और किसी ट्रक जितने कुछ बड़े सांप साबित करते हैं। अमेज़न नदी इतनी खतरनाक है कि इससे कभी पंगा नहीं लेना चाहिए। लेकिन इस नदी से जुड़ी भयानक बातें सिर्फ इतने पर खत्म नहीं होती हैं। आप कैटफिश या मागुर मछली को घातक नहीं मानते होंगे। अरे मैं पानी में रहने वाली कैटफिश की बात कर रहा हूँ, आपकी क्रेडिट कार्ड की डिटेल चुराने की कोशिश करने वाले हैकर्स की नहीं। मिलिए पिराइबा, जो कि अमेज़न नदी में पाई जाने वाली सबसे बड़ी कैटफिश है।
Tá só no <laughs> Tô filmando. Pega na cabeça dela.
ये भयानक मछली लंबाई में 10 फीट से ज़्यादा, वजन में 330 पाउंड से ज़्यादा होती है, जो इसे किसी वयस्क इंसान के साइज़ के मुकाबले दो गुना बनाता है। पर इस मछली का सिर्फ साइज़ ही डरावना नहीं होता, क्योंकि भले ही मछलियाँ ज़्यादातर दूसरी मछलियों को ही खाती हों, लेकिन कभी कभार उनके पेट से बंदर जैसे बड़े बड़े जानवरों के शरीर के अवशेष निकल जाते हैं। इतने में डर गए कहाँ तो ये भी जाता है कि इन मछलियों को इंसान का गोश्त खाना कुछ ज़्यादा ही पसंद है, है ना। उन्नीस सौ इक्यासी में अमेज़न पर चलने वाली सोब्रल सुबह सेंटोस सेकंड नाम की एक फेरी बोट नदी में डूब गई, जिस पर सवार पाँच सौ लोगों में से केवल एक सौ अठहत्तर लोग ही उस दुर्घटना में जिंदा बच पाए। तो सैकड़ों दूसरे यात्रियों का आखिर क्या हुआ? स्थानीय कहानियों के मुताबिक पानी में छटपटाते सैकड़ों लोगों को पराइबा का एक बड़ा सा झुंड पानी के बाहर गहराइयों में खींच कर ले गया। जब जहाज के मलबे को पानी से बाहर निकाला गया तो डूब कर मरने वाले बहुत से यात्रियों की लाशें बरामद हुई, जिनमें एक बहुत ही चौंकाने वाली बात देखने को मिली। उन लाशों पर जगह जगह से मांस के बड़े बड़े लूथड़े गायब थे। ये मछली तो वाकई में बड़ी खतरनाक है। अब मुझे लग रहा है कि अमेज़न नदी को पार करना मानो मौत को खुली दावत देना है। अमेज़न नदी पार करने के लिए आज हमारे पास तरह तरह के बोट्स जैसे ऑप्शन उपलब्ध हैं, पर ऐसा नहीं है कि उनसे हमारी जान बच जाती है। पुराने ज़माने के लोगों के पास नदी पार करने के लिए इस तरह के आरामदायक साधन नहीं हुआ करते थे, पर फिर भी आज के आधुनिक मोटर बोट टेक्नोलॉजी के आने से 11,200 साल पहले से भी अमेज़न के प्राचीन कबीले इन जंगलों में रहते चले आ रहे हैं। शोधकर्ता लंबे समय से मानते चले आ रहे थे कि अमेज़न नदी के आसपास स्थित इलाके पंद्रहवीं सदी में स्पेनिश लोगों के आने से पहले लगभग पूरी तरह से वीरान होते थे। माना जाता था कि यूरोपियन लोगों के आने से पहले इन जंगलों में छोटे छोटे कबीले रहते थे, जिनसे इन जंगलों की कुदरती सेहत को जरा भी नुकसान नहीं होता था। लेकिन टेक्नोलॉजी में होने वाले विकास के चलते कुछ ऐसे सबूत उभर कर बाहर आए हैं जो उस मान्यता को बुरी तरह से क्षतिग्रस्त कर देते हैं। इस मामले में लिडार बहुत ही उपयोगी साबित हुआ है, जो एक रिमोट सेंसर की मदद से पेड़ों की डालियों, पत्तियों से होते हुए जमीन से टकराकर वापस लौटने वाली एक लेजर बीम की मदद से जमीन की सतह का एक थ्री डी नक्शा तैयार करती है। लिडार मैप से पता चलता है कि प्राचीन अमेज़न वासी और घनी आबादी वाली बस्तियाँ बनाकर रहा करते थे। इन बस्तियों में बड़े बड़े टीले, पैंसठ फीट से ज़्यादा ऊंचाई वाले पिरामिड, फसल उगने के लिए खेत, 660 मील से ज़्यादा की लंबाई वाली नहरें और घने जंगलों में बसी आबादियों को जोड़ने के लिए रास्ते बनाए जाते थे। ये भी पता चला है कि इन बस्तियों में रहने वाली आबादी का घनत्व मौजूदा आंकड़े से कहीं ज़्यादा हुआ करता था। पहले माना जाता था कि पूरी की पूरी अमेज़न बेसिन में करीब 20 लाख लोग रहते थे, लेकिन ताज़ा अध्ययन के मुताबिक अमेज़न बेसिन के महाराज सात प्रतिशत इलाके में पाँच दस लाख लोगों की आबादी रहा करती थी। जाहिर है अमेज़न का इलाका और वहां रहने वाले लोग हमारी उम्मीद से कहीं ज़्यादा उन्नत हुआ करते थे और अब अमेज़न के प्राचीन कबीले नहर और सड़क जैसी चीज़ें बना सकते थे, तो अमेज़न नदी पर पुल बनाना उनके लिए कोई असंभव काम नहीं रहा होगा। हाँ, वो पुल जंगल की गहराइयों में खो चुके होंगे। जाहिर है जब नदी और इसके इर्द गिर्द के जंगलों में फैला हुआ तो सारे के सारे पुल पानी की भेंट चढ़ गए। भले ही आपने इसके बारे में फिल्मों में जाना हो, लेकिन माना जाता है कि the lost city of Z Brazil के माटो ग्रास इलाके में पाया जाने वाला एक सचमुच का शहर हुआ करता था। आपको ब्रिटिश खोजकर्ता पर्सी फॉसेट याद है? जब वो जंगल में भारी भरकम सांप ढूंढने में व्यस्त नहीं होते थे तो वे इस खोई हुई सभ्यता की तलाश में लगे होते थे। दक्षिण अमेरिका की यात्रा के दौरान फॉसेट ने अमेज़न की गहराई में छिपे एक शहर की कहानी सुनी और वो मंत्रमुग्ध से हो गए। उन्होंने जंगल के कबीलों की ऐसी कहानी सुनी थी और बाद में यूरोपियन यात्रियों के विवरण भी पढ़े, जिनके मुताबिक जंगलों में इतने आलीशान और विशालकाय खंडर पड़े कि उन्हें देखते अंदाजा हो जाता है अपने जमाने में इस जगह की अलग ही शान शौकत हुआ करती होगी। सो अप्रैल 1925 में पर्सी अपने बेटे जैक और जैक के बेस्ट फ्रेंड रेली रिमिल के साथ उस शहर की तलाश में निकल पड़े, पर अफसोस उनकी कामयाबी हाथ नहीं लगी। विडंबना देखिए, उस यात्रा के बाद पर्सी उनको भी कोई नहीं ढूंढ पाया। उन्होंने अपना आखिरी खत उनतीस उन्नीस सौ पच्चीस को डेड हॉर्स कैंप नाम की एक जगह से लिखा, जिसमें उन्होंने घने बियाबान वाले जंगल और अंदर जाने की बात लिखी थी। उसके बाद पर्सी के बारे में दोबारा कुछ पता नहीं चला। कोई नहीं जानता कि पर्सी के साथ क्या हुआ था। कुछ लोग कयास लगाते हैं शायद स्थानीय कबीलों ने उनको मार दिया। वहीं कुछ लोग कहते हैं कि शायद उन्होंने बुखार या भूख की वजह से दम तोड़ दिया हो। इस बात की उम्मीद ना के बराबर है कि पर्सी उस गुप्त हो चुके शहर को ढूंढने में कामयाब रहे होंगे, पर उनकी इस यात्रा ने उस खोए हुए शहर में लोगों के इंटरेस्ट को काफी गुना ज्यादा बढ़ा दिया। हाल ही में माइकल हेगेन बर्जन नाम के एक मनोवैज्ञानी ने माटो ग्रासो में पाए जाने वाले कुइकरो कबीले के लोगों की मदद से कुही कुगू नाम की एक बेहद प्राचीन सभ्यता के अवशेषों की खोज की। ये जगह पोर्सी की लास्ट लोकेशन यानी डेड हॉर्स कैंप से सिर्फ 140 मील की दूरी पर स्थित थी। सो हो सकता है शायद कुही कुगू ही वो गुम हो चुका शहर हो जिसकी तलाश में पर्सी जंगल की यात्रा पर निकले थे। माना जाता है प्राचीन शहर 500 ईस्वी से लेकर अभी 1615 तक आबाद हुआ करता था। इस सभ्यता में करीब 20 शहर थे जो कि 7700 वर्ग मील के बड़े क्षेत्र में फैले हुए थे। एक जमाने में यहाँ करीब पचास हजार से ज्यादा लोग रहते थे। अंदाजे के लिए बता दें कि सन 1500 में लंदन की आबादी भी इतनी हुआ करती थी, लेकिन सिर्फ कुही कुगू का बड़ा आकार इसको खास नहीं बनाता। माइकल की माने तो इस प्राचीन सभ्यता की इंजीनियरिंग इतनी उन्नत होती थी कि वो नदी पर आसानी से बड़े बड़े पुल बना सकते थे, यानी कम से कम इतिहास में ही सही पर अमेज़न नदी पर पुल बनाना संभव तो है। लेकिन आपको याद होगा कि हम बता चुके हैं इस इलाके में कोई भी चीज़ आसान नहीं होती। कुही कुगू की ये प्राचीन सभ्यता माटो ग्रासो में पाई जाती है जो कि अमेज़न नदी के दक्षिण में स्थित है, यानी ये शहर के लिए पानी का सबसे नजदीकी सोर्स अमेज़न नदी नहीं बल्कि शिंगू नदी होती थी, जो दक्षिण दिशा से बहकर आने वाली अमेज़न नदी की एक सहायक नदी है। यहाँ मैं समझ रहा था कि हमने अमेज़न पर पुल ना होने की समस्या को हल कर लिया। भले ही कुही कुगू वासियों ने अमेज़न नदी पर कोई पुल ना बनाया हो, पर अभी भी पूरी तरह से निराश होने की जरूरत नहीं है। लिडार टेक्नोलॉजी में होने वाले विकास और अमेज़न के जंगलों की लगातार जारी कटाई के चलते इन जंगलों में रहने वाली प्राचीन सभ्यताओं द्वारा छोड़े गए खंडरों और बाकी की साफ तस्वीर उभर कर शोधकर्ताओं के सामने आ गई। तो क्या पता किसी दिन अमेज़न नदी पर भी कुही कुकू जैसी पुल बनाने वाली किसी सभ्यता के सबूत मिल जाए। लेकिन एक छोटी सी समस्या है, अगर अमेज़न का इलाका किसी जमाने में बेहद उन्नत सभ्यताओं का घर होता था और वे सभी लोग उनके द्वारा बनाए गए सारे के सारे शानदार स्ट्रक्चर्स आखिर गए कहाँ? वे यूं ही हवा में तो नहीं गायब हुए होंगे? कहीं उन्हें याकू मामा तो नहीं निकल गया? शुक्र है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, पर मामले की हकीकत ज्यादा अच्छी नहीं है। सन 1541 में फ्रांसिस्को डी ओरेलाना अमेज़न नदी की पूरी लंबाई को नाव के पार करने वाले पहले यूरोपियन शख्स बने, जिसके बाद आने वाले सालों में और भी कई दूसरे लोग इन रहस्यमयी जंगलों की जांच पड़ताल पर निकल पड़े। लेकिन यूरोपियन लोग अमेज़न तट पर अकेले नहीं आए थे, बल्कि अपने साथ चेचक और खसरे की बीमारियां भी लाए थे। अमेज़न के जंगलों में रहने वाले कबीले इन बीमारियों के संपर्क में पहले कभी नहीं आए थे, जिसके चलते उनके शरीर में इन विदेशी बीमारियों के प्रति जरा भी प्रतिरोधक क्षमता नहीं थी। घातक संक्रमण की मार झेलने और यूरोपीय लोगों द्वारा प्रताड़ित किए जाने की वजह से यूरोपीय लोगों के आने के महज सौ साल के अंदर ही अमेज़न के मूल निवासियों की आबादी नब्बे प्रतिशत तक कम हो चुकी थी। अगर वहां रहने वाले लोगों का पूरी तरह से सफाया कर दिया गया था तो ये बात समझ नहीं आती कि उनसे जुड़े अवशेषों को ढूंढने के लिए लिडार जैसी उन्नत टेक्नोलॉजी की जरूरत क्यों पड़ी। ग्रीस, मिस्र और मैक्सिको में पाई जाने वाली प्राचीन सभ्यताएं भी अब नष्ट हो चुकी हैं, पर उनके हजारों साल पुराने अवशेष आज भी आसानी से ढूंढे जा सकते हैं। तो फिर अमेज़न के जंगल में पत्थर के ऐसे स्मारक आखिर क्यों पाए जाते हैं? उसकी वजह यह है कि जहां दूसरे इलाकों में लोग निर्माण के लिए पत्थर इस्तेमाल करते थे, वहीं अमेज़न के लोग चीजों को बनाने में लकड़ी और मिट्टी का इस्तेमाल करते थे। जाहिर है जंगल में रहने वालों के लिए बिल्डिंग मटीरियल्स की पहली पसंद लकड़ी रही होगी, पर अफसोस कि अगर ठीक से रखरखाव ना किया जाए तो लकड़ी से बने स्ट्रक्चर ज्यादा दिन नहीं चलते। यानी इस बात की पूरी संभावना है कि अमेज़न में रहने वाले प्राचीन कबीलों ने नदी पर पुल जरूर बनाए होंगे, पर समय के साथ सड़कर वो पुल जंगल की मिट्टी में विलीन हो गए होंगे। बताइए कितने अफसोस की बात है कि हम इंसानों की इतनी बेशकीमती धरोहर हमेशा के लिए खो चुकी है। ये सारी बातें जानने के बाद आपकी राय में अमेज़न नदी पर एक भी पुल मौजूद न होने के पीछे का सबसे बड़ा कारण आखिर क्या हो सकता है? अगर नदी पर कोई भी पुल बन जाता है तो क्या आप उसे पैदल पार करने की हिम्मत दिखा पाएंगे? नीचे कमेंट बॉक्स में आकर हमें जरूर बताएं। देखने के लिए शुक्रिया।